जिस दिन हिंदू गीता को अपने जीवन में उतार देगा उसके बाद कभी भी हिंदू पराजित नहीं होगा। हम पराजित हैं ही इसलिए कि जिस ज्ञान को देने के लिए परमात्मा धरती पर आए, श्री हरि विष्णु जिस ज्ञान को देने के लिए धरती पर आए, हमने उस ज्ञान को छोड़ दिया, इसीलिए हम पराजित और पतित हुए। छत्तीसवां श्लोक है पहले अध्याय का, निहत्य धार्तराष्ट्रान का प्रीति ही स्या जनार्दन पाप मेवा श्रेये दसमान हत्वे तान आतताई ने। आतताई आतंकवादी, जो बिना किसी दोष के, बिना किसी द्वेष के, ना दोष है ना द्वेष है, फिर भी कत्ल करता है, फिर भी औरतों के साथ बलात्कार व्यभिचार करता है हमारी के, हमारा उससे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। जैसे पांडवों ने दुर्योधन का पूरे जीवन कभी कोई बुरा नहीं किया, और हमारा धर्म कहता है, हमारा वेद कहता है, आताताई को किसी भी कीमत पर जीवित नहीं छोड़ना चाहिए। हमारे यहां एक बहुत बड़ी प्रथा, इसी से गीता से इसका आप समझ पाएंगे, नारी के सम्मान की क्या हमारे यहां, हमारे यहां हिंदू जब ये समझ गए कि अब हम अपनी बेटियों की रक्षा के लायक नहीं रहे हैं, तो एक प्रथा शुरू हुई। बेटियां पैदा होती थी, वो बेटियों को पैदा होते ही मार देते थे।
नमस्कार, मेरा नाम है सुशील सिंह और आप देख रहे हैं Echoles। आज हमारे साथ आदरणीय गुरु yati narsinghanand जी हैं। गुरु जी के बारे में हमारे शोज पे कई बार अलग-अलग मुद्दों पे गुरु जी से हमारी बातचीत हुई है। गुरु जी एक सचमुच में एक महान व्यक्ति हैं। भगवत गीता पे इनका जो ज्ञान है वो अद्वितीय है। आइए सुनते हैं गुरु जी ने भगवत गीता के पहले चैप्टर के ऊपर हमें क्या समझाने का प्रयास किया है।
औरत महाकाली है, महाकाली, और माँ पार्वती भी औरत ही है, माँ सती भी औरत ही है, ठीक है ना। देवी भागवत में बहुत स्पष्ट कहा गया है कि दुनिया में जितने भी नारी हैं सब मेरा ही स्वरूप है।
हम्म।
तो महिलाओं की ताकत का, नारी ताकत का, इसीलिए तो कहा गया ना, नारी की पूजा करनी चाहिए। पूजा करने का मतलब नहीं थाली था, मतलब उसकी मानो, उसका सम्मान करो। ये हमारे धर्म के स्तंभों में से, धर्म के मूल सिद्धांतों में से एक है कि हमें नारी, और हमारे यहाँ देखिए धर्म का मतलब हम लोगों को धर्म समझाया नहीं गया उस तरह से जिस तरह समझाया जाना चाहिए था। जब पुरुष शक्ति बिल्कुल चूक गई थी तब नारियों ने लड़ाई लड़ी है और पुरुषों के सम्मान को, पुरुषों के स्वाभिमान को उन्होंने बचाया है, उन्होंने बचाया है, अपने बच्चों को बचाया है। आप शिव परिवार की, शिव परिवार जो है ना, ये नारी अपने बच्चों के लिए क्या कर सकती है, शिव परिवार से बड़ी कॉन्सेप्ट कहीं हो ही नहीं सकती। पता नहीं मैंने आपके किसी उसमें बोला या नहीं बोला।
नहीं नहीं गुरुजी, अभी तक इस पर चर्चा नहीं हुई।
देखिए, परिवार का महत्व जो है भगवान शिव ने हमें समझाया है। माँ सती जो है भगवान राम की जो है तब एक परीक्षा लेने के लिए चली जाती हैं और महादेव उनका त्याग कर देते हैं कि इन्होंने भगवान की परीक्षा लेने का साहस किया, मेरे भगवान की, वो उनका परित्याग कर देते हैं। दैवयोग सुशील भाई ऐसा होता है कि माँ सती जो है अपने पिता के यहाँ यज्ञ में जाती हैं, जिस उनके पिता ने उनके पति को नहीं बुलाया और माँ जिद करके जो है अपने पिता के यहाँ चली जाती हैं। और जब वो जिद करके पिता के यहाँ पहुंच जाती है, पति से जिद करके गई पिता के लिए, पिता के घर में उन्होंने कहा मेरे पति का सम्मान नहीं हो रहा, वहां अपने पति के सम्मान के लिए लड़ गई। जब उन्होंने देखा कि तो बहुत अपमानजनक बातें कर रहे हैं, वो उन्होंने अपने को जो है हवन कुंड में समर्पित कर दिया। हवन कुंड में उनका जब शरीर का अंत हुआ और महादेव को ये बात पता चली तो उन्होंने अपनी सबसे भयंकर शक्ति वीरभद्र को और महाकाली को लड़ने के लिए भेजा। उस यज्ञ की रक्षा भगवान विष्णु कर रहे थे। भगवान विष्णु जो भगवान शिव के आराध्य है, दुनिया में सबसे बड़े वैष्णव भगवान शिव हैं और सबसे बड़े शैव भगवान विष्णु हैं, ठीक है ना। तो भगवान शिव ने वीरभद्र को और महाकाली को भेजा और एक बात कही कि अगर आज दक्ष को बचाने के लिए, जो उनके ससुर हैं जिनके कारण उनकी पत्नी की हत्या हुई, अगर दक्ष को बचाने के लिए आज ब्रह्मा, विष्णु और इंद्र भी आ जाएं तो उन्हें भी मत छोड़ना। मतलब जिन्हें भगवान मानते हैं, जिनकी 24 घंटे पूजा करते हैं, ध्यान करते हैं, अगर वो भी मेरी पत्नी का अंत हो गया, मेरी पत्नी का अपमान हुआ, अब जो भी है उसका प्रतिशोध लिया जाएगा। अगर उस प्रतिशोध के बीच में कोई भी आता है तो वो भी मारा जाएगा। तो शिव परिवार को समझना, इसीलिए तो शिव परिवार पूजनीय है, क्योंकि शिव परिवार समर्पित है। महादेव का परिवार एक दूसरे के लिए समर्पित है। अब आप गणेश की अवधारणा को देखो। गणेश की हत्या, गणेश का वध महादेव ने कर दिया, पति ने कर दिया। माँ ने ये कह दिया कि अगर मेरा नहीं तो धरती पे किसी का नहीं छोड़ूंगी, मेरा नहीं बचेगा तो धरती पे किसी का नहीं छोड़ूंगी। और वो हाहाकार मचा सृष्टि में कि सारे देवताओं को जो है फिर गणेश जी को पुनर्जीवित करना पड़ा। तो ये शिव परिवार की अवधारणा है भाई। ये है सनातन धर्म का सबसे बड़ा परिवार शिव परिवार है, सनातन धर्म की अवधारणा। तो हमारा धर्म तो बहुत क्लियर है, हम अपने धर्म को समझे ही नहीं। बच्चे को बचाने के लिए माँ ने ये कह दिया कुछ भी नहीं, मेरा नहीं तो किसी का नहीं फिर। और हमारे यहाँ महाकाली की अवधारणा है। एक लड़ाई, जब महाकाली की जो लड़ाई हो रही थी, जब माँ दुर्गा लड़ रही थी राक्षसों से, तो एक राक्षस आया जिसका नाम था रक्तबीज। रक्तबीज के साथ माँ दुर्गा लड़ी, बहुत देर तक लड़ती नहीं, लेकिन रक्तबीज की खास बात थी कि जहाँ एक रक्तबीज मरता उसके जो खून निकलता वो धरती पे गिरता और नए रक्तबीज खड़े हो जाते। तो थोड़ी देर में हजारों लाखों रक्तबीज खड़े हो गए। माँ दुर्गा की जब पार नहीं बसाई तो उन्होंने सबसे प्रचंडतम शक्ति महाकाली का आह्वान किया और महाकाली से कहा, हे महाकाले, ये रक्तबीज हैं जो मेरे काबू में नहीं आ रहे हैं, और ये रक्तबीज अगर इसी तरह बढ़ते रहे तो तुम्हारी सारी संतानों को ये खा जाएंगे। महाकाली महादेव का सबसे प्रचंडतम शक्ति है महाकाली। तो महाकाली ने जब ये देखा मेरी संतान खतरे में, तो उन्होंने रक्तबीजों का वध किया। और रक्तबीज का वध इस तरह किया कि जब वो किसी की रक्तबीज की गर्दन काटती थी तो उसकी गर्दन से जो खून निकलता था सारे को पी जाती थी, ताकि वो खून जमीन पे गिरे ही ना। इस तरह से उन्होंने सारे रक्तबीज मारे। ये हमारा धर्म सिखाता है कि अगर बच्चे खतरे में हैं तो माँ का ये कर्तव्य है कि वो उनके लिए कुछ भी। ये छत्राणियों ने बहुत दिनों तक किया, छत्राणियों ने ये बहुत दिनों तक किया, उन्हीं के कारण ये समाज आज तक बच पाया। जो माताएं, जो बहनें, जो बेटियां खुद को अग्नि में समर्पित करने का साहस रखती हैं ना, उनके साहस की किसी से तुलना नहीं हो सकती भाई। बड़े बड़े वीर पुरुषों से उनके साहस क्षणिक होता है कि हम युद्ध के आवेश में आए और लड़ मरे, वो क्षणिक आवेश होता है, वो हमेशा का नहीं होता है। लेकिन ये औरत की दृढ़ता होती है, औरत का विश्वास होता है, औरत का अपने धर्म पे अडिग विश्वास होता है कि जल मरती है वो चिता में। अग्नि में जलना बहुत मुश्किल काम भाई। तो ये यहाँ पे हमने जब मुस्लिम आक्रमणकारियों के समय में इस देश ने जो हजारों जौहर देखे, वो सब छत्राणियों ने, तो ज़्यादातर छत्राणियाँ थी, और भी थी, ऐसी बात नहीं है, राजा दाहिर ब्राह्मण थे, उनके परिवार की औरतों ने भी जौहर किया। तो ये एक जो है, जो सनातन धर्म की माँ है, उसका स्वभाव, उससे ज़्यादा मजबूत कोई नहीं भाई। तो उससे तो हमेशा डरना चाहिए। हर पुरुष को अपनी स्त्री को महाकाली मानना चाहिए भाई। और देवी देवी भागवत में स्पष्ट लिखा हुआ है कि दुनिया की जितनी भी नारियां हैं वो सब मेरा ही स्वरूप है। तो हर नारी पूजनीय है, हर नारी सम्माननीय है। नारी अगर प्रधानमंत्री है तो भी सम्माननीय है, और नारी अगर वैश्या है तो भी सम्माननीय है। मतलब आपको ये बात कोई और नहीं कहेगा, धर्मगुरु तो बिल्कुल नहीं कहेंगे, लेकिन मैं आपसे बता रहा हूँ, वो किसी भी कारण, किसी भी अज्ञान के कारण, मजबूरी के कारण, धनाभाव के कारण, जैसे भी वो वैश्या बनी तो उसका काम है, लेकिन नारी के रूप में वो हमारे लिए सम्माननीय है। उसका अपमान करने का, उसे गाली देना कोई अधिकार नहीं किसी को, समाज को अधिकार नहीं है। और जब से समाज इतना पतित हुआ है कि अपनी हवस के लिए नारी को दोषित, तो जब से समाज बिल्कुल खत्म हो गया। तो नारी का सम्मान भैया सर्वोपरि है, इसलिए ठाकुर साहब नारियों से बहुत डरो। गीता, श्रीमद् भगवत गीता, ये हिंदुओं का कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए। हमें हर चीज गीता को, जिस दिन हिंदू गीता को अपने जीवन में उतार देगा, उसके बाद कभी भी हिंदू पराजित नहीं होगा। हम पराजित हैं ही इसलिए कि जिस ज्ञान को देने के लिए परमात्मा धरती पर आए, योगेश्वर श्री कृष्ण, श्री हरि विष्णु जिस ज्ञान को देने के लिए धरती पर आए, हमने उस ज्ञान को छोड़ दिया, इसीलिए हम पराजित और पतित हुए। अगर हम गीता के ज्ञान को नहीं छोड़ते तो पराजय कभी भी हमारी इस किस्मत में नहीं होती। तो गीता का हमारे जीवन में इतना महत्व है जितना हमारे लिए महत्व है सांस लेने का। जितना सांस लेना हमारे लिए जरूरी है जिंदा रहने के लिए, उतना ही मानव बनने के लिए हमारे जीवन में गीता आनी चाहिए। अगर गीता हमारे जीवन में नहीं है तो हम मानव नहीं हैं, फिर हम सनातनी नहीं हैं, फिर हम केवल पाखंडी हैं और एक जानवर है जो केवल अपना जीवन समाप्त करने की तरफ अग्रसर रहता रोज, जिसका जीवन का कोई लक्ष्य नहीं है। तो गीता को समझना, गीता को समझाना बहुत आवश्यक है। mahabharat के युद्ध का मैदान है, mahabharat के युद्ध का मैदान है। युद्ध के मैदान में आमने सामने कौरवों की और पांडवों की सेना खड़ी हुई है। उन कौरवों की और पांडवों की सेना के महानायक जिसके ऊपर इस सारे युद्ध का भार है, वो महावीर महारथी अर्जुन है। महावीर और महारथी अर्जुन ये भगवान श्री कृष्ण के अब उस समय के सबसे प्रिय मानव हैं। अगर देखा जाए, धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाए तो ये शाश्वत जोड़ी है नर और नारायण की। शाश्वत जोड़ी है। अर्जुन नर है, योगेश्वर नारायण है। आज योगेश्वर अपनी लीला रचा रहे हैं और वो अपने शिष्य के, अपने भक्त के, अपने संबंधी के, अपने बुआ के बेटे के रथ पर रथ चालक के रूप में, सारथी के रूप में विराजमान है। और अर्जुन उनसे कहते हैं कि हे योगेश्वर, हे जगतगुरु, आप मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच में लेकर तो चलो। मैं दोनों सेनाओं के बीच में खड़े होकर यह देखना चाहता हूं कि कौन-कौन योद्धा ऐसे हैं जिससे हमें युद्ध करना है और कौन-कौन योद्धा ऐसे हैं जो हमारे पक्ष में हैं। तो योगेश्वर अर्जुन के रथ को दोनों सेनाओं के बीच में ले जाकर खड़ा कर देते हैं। और अर्जुन जब देखते हैं कि सामने जो खड़े हुए हैं वो उनके पितामह हैं, उनके गुरु हैं, उनके कुलगुरु हैं, उनके मामा हैं, उनके ताऊ हैं, उनके चाचा हैं, उनके फूफा हैं, उनके बहनोई हैं, उनके भतीजे हैं, भतीजा भी बेटे जैसा ही होता है, उनके भतीजे हैं, भाई हैं, साले हैं, संबंधी हैं, तो अर्जुन जो है विचलित हो जाते हैं।
तो पहले अध्याय का 28 और 29 श्लोक गीता का मैं यहां से शुरू करता हूं गीता को, क्योंकि मैं समझता हूं कि बहुत समय तो हमारे आपके पास नहीं है, ना आपके पास है ना मेरे पास है, लेकिन मैं समझता हूं कि हम 18 दिन हर अध्याय का एक दिन लगाकर गीता को डिस्कस करने का प्रयास करें, ताकि गीता की प्रमुख प्रमुख श्लोकों पर, वैसे तो गीता का हर अक्षर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, धार्मिक रूप से भी और बौद्धिक रूप से भी, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे श्लोक हैं जिन्हें मैं ये समझता हूं, मेरी छोटी बुद्धि में मैं ये समझता हूं कि ये बहुत उपयोगी हैं, इनको समझना सनातनियों के लिए बहुत आवश्यक है, तो उनके बारे में हम लोग चर्चा करते रहेंगे। जब अर्जुन ने अपने सारे रिश्तेदारों को अपने सामने देखा तो अर्जुन ने योगेश्वर से कहा, द्रष्टवेमं स्वजनम कृष्ण युयुत्सुम समुपस्थितम सीदंती मम गात्राणि मुखम च परिशुष्यति वे पथुश्च शरीरे में रोम हर्षस्य जायते। द्रष्टवेमं स्वजनम कृष्ण, हे कृष्ण, अपने लोगों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने संबंधियों को युयुत्सम समुपस्थितम, युद्ध के लिए अभिलाषी होकर जो यहां डट रहे हैं, जो यहां खड़े हैं, इस युद्ध क्षेत्र में मैं केवल अपने संबंधियों और अपने रिश्तेदारों को देख पा रहा हूं। सीदंती मम गात्राणी मुखम च परिशुष्यति वे पथुश्च शरीरे में रोम हर्षश्च जायते। मेरे अंग, शरीर के सारे अंग शिथिल होते जा रहे हैं और मेरा मुंह सूख रहा है, मेरे शरीर में कंपन हो रहा है, मेरा शरीर कांप रहा है और मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, मेरे रोम खड़े हो रहे हैं, रोंगटे खड़े हो गए हैं। सामने इतनी बड़ी सेना है, उस सेना में जो दिखाई दे रहा है वो सब अपने हैं। गांडीवम स्रंसते हस्ता त्वच्च परिदह्यते न च शक्यमनुवस्थातुम भ्रमतीव च मे मन। मेरा गांडीव मेरे हाथ से गिर रहा है और मेरी त्वचा जल रही है। न च शक्यनुवस्थातुम भ्रमतीव च मे मन, मेरा मन भ्रमित हो रहा है और ऐसी अवस्था में अब मैं खड़े होने के लायक नहीं रहा हूं, मैं खड़ा होने में समर्थ नहीं हूं। निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयो अनुपश्यामि हत्वा स्वजन महावे। स्वजन है मेरे, आज मैं जितने भी लक्षण देख रहा हूं, जितने भी निमित्त देख रहा हूं, ये सब मैं विपरीत देख रहा हूं। और युद्ध में ये जो मेरे अपने स्वजन हैं, इनको मारने से मुझे कोई कल्याण नहीं दिखाई देता।
mahabharat की एक एक चीज को हमें समझना है सुशील भाई। एक परिवार का ही युद्ध है ये युद्ध, कोई अलग अलग लोगों का युद्ध नहीं है। सगे चाचा ताऊओं के बेटों में यह युद्ध हुआ और पूरी दुनिया, कुछ लोग इस पक्ष में आ गए, कुछ लोग उस पक्ष में आ गए। कौरवों का पक्ष ज्यादा बड़ा है, लेकिन क्योंकि ये एक राज परिवार है तो जितने भी राजा हैं वो सब इनके रिश्तेदार हैं और पहली पंक्ति में केवल राजा खड़े हुए हैं। कोई पास का रिश्तेदार है, कोई दूर का रिश्तेदार है। और भीष्म पितामह जैसे लोग जिनके कंधे पर चढ़कर अर्जुन ने पूरी दुनिया को देखना शुरू किया। पहला घोड़ा जो अर्जुन ने हाका वो भीष्म पितामह थे। दादा खेलते थे पोतों के साथ, पड़पोतों के साथ, तो घोड़ा बनते थे। अर्जुन ने तो उन्हीं पर चढ़कर, क्योंकि बहुत प्रिय था अर्जुन उनका, और सामने गुरुदेव हैं जिनके जीवन का केवल एक लक्ष्य रहा कि अर्जुन को दुनिया का सबसे बड़ा योद्धा, सबसे बड़ा धनुर्धारी बनाना है। आज उनके सामने अर्जुन लड़ने के लिए खड़े हैं। तो बत्तीसवां श्लोक है पहले अध्याय का, न कांक्षे विजयम कृष्ण न चे राज्यम सुखानि च किम नो राज्येन गोविंद किम भोगेर जीवितेन वा। हे कृष्ण, ना तो मैं विजय चाहता हूं और ना ही राज्य या अन्य सुख चाहता हूं। हमें ऐसा राज्य, भोग या जीवन प्राप्त करके क्या मिलेगा जहां हमें अपने ही रक्त संबंधियों को मारना पड़ता है। येषा मर्थ येषा मर्थे कांक्षितम नो राज्यम भोगा सुखानि च ते इमे वस्थिता युद्धे प्राणांस त्यक्त्वा धनानि च। हमें जिनके लिए राज्य, भोग और सुखादि अभिष्ट हैं, वे ही सब जीवन और धन की आशा को त्याग कर यहां युद्ध के लिए खड़े हैं। हमने अपने सनातन धर्म को समझा नहीं। सनातन धर्म किसी भी व्यक्ति व्यक्तिवादी धर्म नहीं है। सनातन धर्म व्यक्ति को अपनी उन्नति के बारे में नहीं सोचना है, व्यक्ति को अपनों की उन्नति के बारे में सोचना है। और अपनों की उन्नति के बारे में जब व्यक्ति सोचता है तो सारा समाज, पहले ही अपना शरीर, माता पिता, भाई बहन, पत्नी, बेटे बेटियां, भाइयों के बेटे, भाइयों की बेटियां, सारा परिवार, उसके बाद अपना गांव, अपना शहर, अपना राष्ट्र और फिर सारी दुनिया। ये सनातन धर्मियों का लक्ष्य होता है। एक ये इसको आप एक उदाहरण से समझेंगे। भगवान श्री राम की अर्धांगिनी मेरी मां जगत जननी सीता, मां जगदम्बा का अपहरण हुआ। रावण मेरी मां को ले गया। परिवार की इंपॉर्टेंस मैं आपको बता रहा हूं। मेरी मां को रावण ले गया।
भगवान राम लंका पहुंचे, युद्ध आरंभ हुआ। युद्ध में रावण के कई महारथी मारे गए, कई महारथी रावण के मारे गए। रावण को बहुत दुख हुआ और रावण ने यह सोचा कि इस युद्ध को जल्दी खत्म करना चाहिए। तो रावण के पास जो सबसे बड़ा योद्धा था, रावण ने उस योद्धा को युद्ध क्षेत्र में उतारने का निश्चय किया, और वो रावण का छोटा भाई कुंभकर्ण। अब कुंभकर्ण को एक वरदान जो अभिशाप बन गया कि वो बहुत सोता था। अब सुबह कुंभकर्ण सोया हुआ है, कुंभकर्ण को जगाया गया और जागने के बाद कुंभकर्ण अपने भाई के पास पहुंचे। जब वो अपने भाई के पास पहुंचे तो उन्होंने अपने भाई को प्रणाम किया और भाई से पूछा कि क्यों जगाया। रावण ने बताया कि अयोध्या का वनवासी राजकुमार राम और उसका भाई यहां आ गए। क्यों आ गए? क्योंकि वो सीता का अपहरण करके ले आए। तो कुंभकर्ण ने कहा तुम पागल हो गए हो बड़े भाई से, तुम जगदम्बा का अपहरण करके ले आए, आपको शर्म नहीं आई? आपने हमारे कुल को दाग लगा दिया, हमारी कीर्ति को खराब कर दिया, एक नारी का अपहरण करके ले आए, वो भी जगदम्बा का, ये तो विनाश काल है। और कुंभकर्ण ने रावण को समझाने का प्रयास किया, लेकिन रावण की समझ में नहीं आई, क्योंकि उस समय बुद्धि खराब थी। तो रावण की समझ में ही नहीं आई कि ये क्या है, क्यों ये ऐसी बात कर रहा है। रावण ने कहा कि भाई तुम अगर मुझे सलाह देना चाहते हो तो मुझे तुम्हारी सलाह की जरूरत नहीं है, तुम एक काम करो, जाओ सो जाओ। रावण को अपनी लड़ाई लड़ना और अपनी आन मान शान का सम्मान रखना अच्छी तरह आता, तुम जाओ सो जाओ। कुंभकर्ण ने कहा भाई देखो, एक तो तुम मेरे राजा हो, मैं तुम्हारा मंत्री हूं, और एक तुम मेरे बड़े भाई हो, हमारे दो रिश्ते हैं। तो एक मंत्री के रूप में जो मेरा कर्तव्य था तुम्हें सच बताना, वो मैंने तुम्हें बता दिया। मंत्री के रूप में मेरा कर्तव्य पूरा हो गया। अब मैं भाई की बात करूंगा, तुम मेरे बड़े भाई हो, मेरे लिए तुम्हारा सम्मान सर्वोपरि है। अब मैं तुम्हारे सम्मान के लिए लड़ने जाऊंगा, बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ। और एक बात मेरी समझ लो, अगर वो स्वयं भगवान भी हैं तो अभी मैं उनसे युद्ध लड़ूंगा और मैं युद्ध लड़ने के लिए जाऊंगा। लेकिन एक बात मैं आपसे चाहता हूं, मेरी एक बात मान लो। रावण ने कहा कि बताओ क्या चाहते हो। कुंभकर्ण ने कहा तुम मेरी ये बात मान लो कि अगर उन्होंने मुझे मार दिया तो वो फिर किसी के मारे नहीं मरेंगे, फिर वो अजय हैं, तुम भी नहीं मार पाओगे उन्हें, फिर कोई नहीं मार पाएगा। तुम एक काम करना, सीता माता को ले जाना, उनके चरणों में समर्पित कर देना और युद्ध को बंद कर देना। बात तो हम लोग गीता की कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको रामायण से एक दृष्टांत बता रहा हूं। ये रावण ने अपने भाई की तरफ को देखा, एक बार को रावण की आंखों में आंसू आ गए, दोनों भाइयों की आंखें हल्की हल्की नम हो।
रावण ने कहा, कुंभकर्ण एक बात सुन, अगर तेरे जैसे भाई नहीं रहे, मेरे बेटे नहीं रहे, मेरे पोते नहीं रहे, मेरे भतीजे नहीं रहे, तो मैं अकेला जीकर करूंगा क्या? मेरे भाई, व्यक्ति जब अपने परिवार के साथ, अपने कुटुंबियों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ मिलकर ऐश्वर्य को भोगता है तो वो सुखी होता है। एक एक शब्द पे ध्यान दीजिए। अपने परिवार के साथ, कुटुंबियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, अपने लोगों के साथ बैठकर जब ऐश्वर्य को भोगता है तो सुखी होता है। जब ऐश्वर्य भोगने वाले अपने ही नहीं होंगे तो मैं जीकर क्या करूंगा? इसलिए मेरे भाई, आज तुम जाओ, युद्ध लड़ो, स्वर्ग पहुंचो, कल मैं आ रहा हूं और स्वर्ग में दोनों भाई मिलेंगे। ये परिवार के महत्व को बताने वाली बात है। सुशील भाई, हमें परिवार के महत्व को ध्यान दिलवाने वाली बात है। और इसका परिवार के महत्व, भाई का महत्व, परिवार का महत्व क्या होता है, इसको भगवान राम के चरित्र से समझिए। जब माता सीता का अपहरण हो गया था, लड़ाई चल रही थी, मेघनाथ ने शक्ति मारी, लक्ष्मण जी मूर्छित हो गए, तो भगवान राम ने विलाप करते हुए कहा था कि अरे कृष्ण, अगर मुझे ये पता होता कि तेरी ये स्थिति हो जाएगी तो मैं पिताजी की बात मानता ही नहीं और मैं अयोध्या से यहाँ वन में आता ही नहीं, वहीं रहता। और ये कहा कि अगर लक्ष्मण मुझे पता होता कि तेरी ये स्थिति हो जाएगी तो भाई मैं सीता के चक्कर में पड़ता ही नहीं, सीता को यहीं छोड़ देता, तुझे लेकर अपने घर वापस चला जाता। मतलब भाई के महत्व को समझाया। वो सब कुछ जानने वाले हैं, उन्हें पता है कि लक्ष्मण को कुछ नहीं हो रहा, लेकिन वो महत्व, वो सं, वो संदेश दिया नरसिंहानंद के लिए, सुशील सिंह के लिए, सारे मानवों के लिए, सनातन धर्म के लिए कि भाई कितना महत्वपूर्ण होता है जीवन में। तो भाई के महत्व को, परिवार के महत्व को सनातन धर्म से ज्यादा किसी ने समझाया नहीं। लेकिन हम हिंदुओं ने वो चीजें समझी नहीं जो समझनी थी। हमने वो सारी चीजें समझ ली जो धर्म में नहीं थी और उन्हें धर्म का हिस्सा बना लिया, लेकिन जो धर्म था उसे हमने धारण नहीं किया, और धारण नहीं किया तो हमारी ये स्थिति हो गई जो आज हमारी स्थिति है। ये जो श्लोक है, तैंतीसवां श्लोक, पहले अध्याय का तैंतीसवां श्लोक, रावण की बात को ही आज इंगित कर रहा है। जो रावण तो वेदों का विद्वान था ना, तो जो हमारे वेदों में है, जो हमारे सनातन धर्म में है, उसी को आज ये अर्जुन के मुख से जो है दोबारा से सनातन धर्मियों को समझाने का प्रयास हो रहा है। येषा मर्ते कांशितम नो राज्यम भोगा सुखानि च ते इमे वस्थिता युद्धे प्राणांस त्यक्त्वा धनानि च। हमें जिनके लिए राज्य भोग या सुखादि अभिष्ट हैं, वे ही सब तो धन और जीवन की आशा छोड़कर युद्ध के लिए आज खड़े हो गए। मतलब व्यक्ति जो धन की और राज्य की आशा करता है, अपने लिए नहीं करता, अपने परिवार, अपने नातेदारों के, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने संबंधियों के लिए, अपने लोगों के लिए करता है, अपने लोगों के लिए, ताकि उनके लोग सुखी हों, उनके लोग संपन्न हों, उनके लोगों के पास ज्यादा साधन हो। इसी के लिए तो लोग परिश्रम करते हैं, राज्य को, राज्य के विस्तार के लिए, राज्य को संपन्न बनाने के लिए, इसीलिए करते हैं कि अपने लोग, ये अपने लोगों की जो शाश्वत अवधारणा है, ये सनातन धर्म बहुत स्पष्ट समझाता है। तो आज अपने ही लोग जो आज वो भी मौत की तरीके, देखिए युद्ध में कोई नहीं जानता कौन मरेगा कौन बचेगा, ना पांडवों को पता है और ना कौरवों को पता है, ना ही उनके पक्ष में आए हुए राजाओं को पता है। कोई भी मारा जा सकता है, बड़े से बड़ा योद्धा कोई भी युद्ध में जो है अविजयी नहीं है, वहां किसी की भी, किसी को भी मारा जा सकता है, किसी को भी विजयी करा जा सकता है। तो आज कोई भी मर सकता है। तो ऐसे में जितने लोग वहां खड़े हैं उन्होंने भी अपने जीवन को सुख की आदत छोड़कर युद्ध के लिए आ गए, और इधर जो पीछे खड़े हुए हैं उनमें भी पता नहीं कौन बचेगा कौन नहीं बचेगा। अरे हम लड़ किसके लिए रहे हैं? परिवार तो यहां लड़कर मर जाएगा। चौंतीसवां श्लोक है, आचार्याः पितरः पुत्रास्तथैव च पितामह मातुला श्वशुरा पौत्रा श्यालाः संबंधिस्तथा। गुरुजन जो आचार्य हैं, ताऊ, चाचा, लड़के, इसी प्रकार दादा, मामा, ससुर, संबंधी, पौत्र, साले और जितने भी रिश्तेदार हैं, या तो उधर खड़े हैं या इधर खड़े हैं, मरने के लिए तैयार होकर खड़े हैं ना। एतान हंतुमिच्छामि नतोपि मधुसूदन अपि त्रिलोकस्य राज्यस्य हेतो किम नु महिक्रते। हे मधुसूदन, मुझे मारने पर भी अथवा तीनों लोकों के राज्य के लिए भी मैं इन सबको मारना नहीं चाहता, ये मार दे मुझे। एतान हंतुमिच्छामि घ्नतोपि मधुसूदन अपि त्रिलोक्य राज्यस्य हेतो किम नु महिक्रते। हे मधुसूदन, मुझे मारने पर भी, मुझे मार दे कोई दिक्कत नहीं, अथवा तीनों लोकों के राज्य के लिए भी मैं इनको मारना नहीं चाहता। फिर पृथ्वी का तो कहना ही क्या है, अगर तीनों लोगों का भी राज मिले इन सब की मृत्यु से, तो मुझे ये राज नहीं चाहिए। और ये एक महामानव के लक्षण है। महामानव वो नहीं होते जो अपनों की बलि राज के लिए चढ़ा देते हैं। महामानव वो होते हैं जो अपनों की रक्षा हर किसी चीज के लिए करते हैं, केवल धर्म पर आने के लिए अपनों का बलिदान देते हैं।
जब तक अर्जुन को समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या है खेल, धर्म और अधर्म समझ में नहीं आ रहा, तो अर्जुन को लगता है कि मैं क्यों मारूं, क्यों इन्हें मारूं, क्यों इन्हें मरने दूं। जो सामने खड़े उन्हें मुझे मारने का लक्ष्य है, और पीछे वाले भी मारे जाएंगे, जो पीछे खड़े हुए सारे मारे जाएंगे, तो भाई क्यों मरवाना जमीन के छोटे से टुकड़े के लिए। लेकिन बात जमीन के छोटे से टुकड़े की नहीं है, वो अभी अर्जुन की समझ में नहीं आ रही। मूल सिद्धांतों की बात है, मानवता के मूल सिद्धांतों की बात है, लेकिन अभी अर्जुन उसे समझ नहीं रहे हैं। छत्तीसवां श्लोक है पहले अध्याय का। निहत्य धार्तराष्ट्रान का प्रीति ही स्या जनार्दन, पाप मेवा श्रेयेदस्मान हत्वे तान आताताई ने। आताताई शब्द का प्रयोग हुआ, हत्वे तान आताताई ने। आताताई आतंकवादी, जो बिना किसी दोष के, बिना किसी द्वेष के, ना दोष है ना द्वेष है, फिर भी कत्ल करता है, फिर भी औरतों के साथ बलात्कार व्यभिचार करता है, हमारी के, हमारे घरों को जलाता है, हमारे पशुओं को जलाता है, हम पर अत्याचार करता है, हमारा उससे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है। जैसे पांडवों ने दुर्योधन का पूरे जीवन कभी कोई बुरा नहीं किया। जब दुर्योधन को गंधर्वों ने पकड़ लिया था, चित्रसेन गंधर्व ने, तो पांडव उसे छुड़ाने गए थे, क्योंकि बड़े लोगों की दृष्टि बड़ी होती है। युधिष्ठिर ने कहा कि भाई वैसे हम पांच हैं और वो सौ हैं, आपस की बात है तो हम पांच हैं और वो सौ हैं, लेकिन अगर किसी बाहर वाले से लड़ना हो तो हम एक सौ पांच हैं, हम एक सौ पांच हैं। ये mahabharat की कथा है। जब ये पांडव वनवास में थे तो दुर्योधन इनका मजाक उड़ाने के लिए, इनकी हंसी मखौल उड़ाने के लिए जाता है वन में, और वहां इसकी चित्रसेन जो गंधर्व राज है उससे लड़ाई होती है और वो दुर्योधन को बंदी बना लेते हैं। तो युधिष्ठिर अपने भाइयों को भेजते हैं, अपने भाइयों को भेजते हैं। उनका मन देखिए युधिष्ठिर का। युधिष्ठिर ने, पांडवों ने अपने पूरे जीवन दुर्योधन को परेशान करने का, दुर्योधन की हत्या करने का, दुर्योधन की महिलाओं को परेशान कोई प्रयास नहीं किया है। दुर्योधन बिना किसी कारण के, अकारण उनसे द्वेष मानता है और उन्हें मारने का प्रयास करता है। दुर्योधन बिना किसी कारण के पांडवों की पत्नी को भरी सभा में नग्न करने का प्रयास करता है, उसका अपमान करता है, बिना, बिना किसी कारण के उनके राज्य को छीन लेता है धोखे से। तो दुर्योधन और दुर्योधन के साथी आताताई हैं, और हमारा धर्म कहता है, हमारा वेद कहता है, आताताई को किसी भी कीमत पर जीवित नहीं छोड़ना चाहिए। किसी भी कीमत पर किसी भी आताताई को जीवित नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन आज अर्जुन समझ रहा है आताताई है, लेकिन है तो भाई, भाई को कैसे मार दूं? ये ठीक है, हे जनार्दन, हे योगेश्वर, धृतराष्ट्र के इन पुत्रों को मारकर हमें क्या प्रसन्नता होगी? इन आताताइयों को मारकर हमें पाप ही लगेगा। ये तो मान गया कि ये आताताई हैं, ये आतंकवादी हैं। दुर्योधन की स्थिति क्या है? दुर्योधन की स्थिति एकदम जैसे अगर अरब की वार में आप देखें तो मोहम्मद जैसी स्थिति है। मोहम्मद का अरब के लोगों से कोई झगड़ा नहीं था, लेकिन अरब के लोगों से मोहम्मद को ईर्ष्या थी उनकी धन संपदा से, उनकी औरतों की खूबसूरती से। तो मोहम्मद ने सबको मरवाकर सारा जो है आडंबर इस्लाम का रचा। यही तो दुर्योधन कर रहा था। दुर्योधन को पांडवों से कोई दुश्मनी थोड़ी, आराम से रह सकता था, हस्तिनापुर का राज मिल गया, उन बेचारों ने अपना इंद्रप्रस्थ बना लिया। लेकिन दुर्योधन आताताई है और बिना किसी दोष के वो पांडवों को मारना चाहता है, जबकि पांडवों का ना कोई दोष है और ना ही पांडव उससे द्वेष रखते हैं। जैसे आज हिंदू है, हिंदुओं का कोई दोष नहीं है, ना ही वो हिंदू किसी से द्वेष रखते, लेकिन पूरी दुनिया हिंदुओं को मारना चाहती है। तो जो बिना कारण हमें मारना चाहते हैं वो सारे आत-, आताताई तो हैं, वो सारे आताताई हैं। लेकिन क्योंकि आताताई सगे भाई हैं, तो आज अर्जुन बहुत ही कंफ्यूज है, हैं आताताई लेकिन ताऊ के बेटे सगे भाई हैं। भाई हमारे धर्म में ताऊ के बेटे, चाचा के बेटे और माँ जाया भाई, इन्हें सगा भाई माना जाता है। पहले लोग इन्हें सगा ही भाई मानते थे, आजकल तो हम प-, पतन के दौर में हैं, तो किसी के दो बेटे पूछ लो भाई कितने बच-, कितने भाई हो तुम, किसी दो, दो सगे भाई हो। तो ये स्थिति आज हिंदुओं की हो गई है। पहले तो जब सगे भाइयों की गिनती होती थी तो त-, चाचा का लड़का, ताऊ का लड़का और माँ जाया भाई, ये सब सगे भाई होते थे। तो आज बड़ा कंफ्यूजन है अर्जुन को कि हाँ आताताई है, मानता हूं आताताई है, इन्होंने हमें जाला का मारने का प्रयास किया, हमारी धर्म पत्नी के साथ महिला का अपमान हमारे धर्म में बड़ा अपमान माना जाता है, सबसे बड़ा तो महिला का अपमान है, इससे बड़ा तो कोई अपराध माना ही नहीं जाता था। हमारी महिला के साथ, हमारी महारानी के साथ, द्रौपदी के साथ बड़ा अपमानजनक व्यवहार किया, हमें जलाकर मार रहे थे, राज छीन लिया, कई बार हत्या करने का प्रयास किया, ये सब प्रयास किए। तो है तो तई आताताई, लेकिन आताताइयों को भी मारकर मुझे पाप ही लगेगा क्योंकि ये मेरे भाई हैं। कितना बड़ा विजन है अर्जुन का। आप अर्जुन के विजन को समझने का प्रयास कीजिए। अर्जुन दुष्ट नहीं है दुर्योधन की तरह, बिना मतलब अपने भाई को मारना नहीं चाहता। आज तो अर्जुन ये सोच रहा है कि राज ही तो नहीं मिलेगा, कहीं जंगल में जाएंगे, आराम से रहेंगे, लेकिन भाई को, परिवार को नहीं मारना।
सैंतीसवां श्लोक है, तस्मा नारहा वयम हंतुम धातराष्ट्रान स्वजन बांधवान स्वजनम ही कथम हत्वा सुखिन श्याम माधव। अतः हे माधव, आप मुझे बताओ, अपने ही बांधव धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारने के हम योग्य नहीं हैं, क्योंकि अपने ही कुटुंब को मारकर हम सुखी कैसे होंगे? अपनों, अपने हैं, इन्हें मार के सुखी कैसे हो जाएंगे भाई? अपनों को मार के कोई सुखी नहीं होता। ये हमारा धर्म कहता है, अपनों को नहीं मारना चाहिए। अड़तीसवां और उनतालीसवां श्लोक है, यद्यप्येते न पश्यति लोभोपहत चेतसः कुल क्षय कृतम दोषम मित्र द्रोहे च पातकम कथम न गेयस्यमि भी पापादस्मान निवर्तुतिम कुल क्षय कृतम दोषम प्रपश्यति भिर जनार्दन। यद्यपि लोभ से भ्रष्ट, भ्रष्ट चित्त हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन्न दोष और मित्रों से विरोध करने के पाप को नहीं देखते। कुल क्षय कृतम दोषम मित्र द्रोहे च पातकम, कुल क्षय कृतम दोषम मित्र द्रोहे च पातकम। अपने कुल को नष्ट करने का द्रोह को नहीं देखते, अपने कुल को नष्ट करने से बड़ा पाप जो है दोष है, इसे नहीं देखते। और जो अपना मित्र है, अपने लोग हैं, अपने मित्र हैं, उनके साथ द्रोह विश्वासघात करने के पाप को भी ये लोग नहीं देख रहे। परंतु कुल के नाश से उत्पन्न दोषों को जानने वाले कथम ने गेयम स्माभि पापादस्मा निवर्तुतिम, हम लोग जो कुल के नाश से उत्पन्न दोष को जानने वाले हैं, कुल क्षय कृतम दोषम प्रपश्यद फिर जनार्दन, हम तो जानते हैं कि कुल का नष्ट होने से क्या दोष होगा। हम लोगों को इस पाप से हटने पर विचार क्यों नहीं करना चाहिए? मतलब अर्जुन कह रहा वो नहीं जानते कि अपने कुल को नष्ट करने का, अपने मित्रों से, अपने लोगों से द्रोह करने का पाप कितना बड़ा है, लेकिन हम तो जानते हैं कि अगर हमारी गलती से कुल नष्ट हो गया तो इसका पाप क्या होगा। और सनातन धर्म के मेन सिद्धांत, मूल सिद्धांतों में से एक सिद्धांत, कुल क्षये प्रणश्यन्ति कुल धर्मा सनातनः, धर्मे नष्टे कुलम कृत्सन धर्मो भी भवत्ययुत। कुल के नाश होने से सनातन कुल धर्म नष्ट हो जाते हैं। धर्म के नाश हो जाने पर संपूर्ण कुल में पाप भी बहुत फैल जाता है।
अधर्माभिभवात कृष्ण प्रदूषयन्ति कुल स्त्रिय है स्त्रीसु दुष्टासु वासने जायते वर्ण संकर। हे कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती हैं। जिस घर में, जिस परिवार में, जिस देश में पापाचार बढ़ जाता है, एक दूसरे से लड़ने की, उनकी हत्या की प्रवृत्ति बढ़ जाती है, उसमें सबसे बड़ा पाप होता है कि उस कुल की स्त्रियां अपवित्र हो जाती हैं, अत्यंत दूषित हो जाती हैं। और हे वार्ष्णेय, स्त्रियों के दूषित हो जाने पर वर्ण संकर उत्पन्न होते हैं। वर्ण संकर जो अलग अलग धर्मों के लोगों के संयोग से होने वाले बच्चे
एक एक मेरा सवाल है इसमें गुरुजी, अर्जुन यहाँ पे शायद उसकी भी बात कर रहे हैं कि जब चूंकि सात अक्षौहिणी सेना एक तरफ है, ग्यारह अक्षौहिणी सेना एक तरफ है, तो शायद उसकी बात करने अगर सारे पुरुष मारे जाएंगे तो पुरुष बचेंगे ही नहीं, तो नारियां वैसे ही दूषित होंगी, फिर वर्ण संकर ही पैदा होंगे।
वर्ण संकर ही पैदा होंगे। तो ये वो वो समझता कि क्षत्रिय का विनाश हो जाएगा। फिर फिर महिलाएं उनके पास जाएंगी जिन्हें उस समय कर्म के हिसाब से नीच समझा जाता था। जैसे आज है, आज अगर हम सारे हिंदू मारे जाएंगे तो हमारी महिलाएं कहाँ जाएंगी? उन लोगों के पास जाएंगी जो कर्म से बहुत ही नीच और बहुत ही हीन है, जो दूसरों के मठ मंदिरों को तोड़ने को अपना धर्म मानते हैं, जो दूसरों की धन संपदा लूटने को अपना धर्म मानते हैं, जो लोग दूसरे लोगों की हत्या करने को अपना धर्म मानते हैं, उनकी स्त्रियों को सामूहिक बलात्कार के बाद मंडियों में बेचने को या अपनी रखेल बनाने को धर्म मानते हैं। अगर हम सारे पुरुष मर जाएंगे तो हमारी स्त्रियां आज की परिस्थिति में उनके पास चली जाएंगी। तो वही समस्या mahabharat के समय में हुई थी, उत्पन्न हुई थी। तो समस्याओं का निराकरण गीता कैसे सिखाती है समझना है। तो हमें समझना है कि हे कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती हैं। अधर्मा भी भवात कृष्ण प्रदूषंती कुल स्त्रियः स्त्रीषु दुष्टासु वासने जायते वर्ण संकरः। हे कृष्ण, पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रियां अत्यंत दूषित हो जाती हैं और स्त्रियों के दूषित होने से वर्ण संकर उत्पन्न होते हैं। हमारे यहां जो जौहर और साका की प्रथा प्रथा थी, उसका बहुत बड़ा कारण रहा कि जब तक लोग गीता समझते रहे तो वो स्त्रियों के सम्मान को समझते रहे। अगर हमारी स्त्री, और सबसे बड़ी बात माताएं बहनें इस चीज को समझती रही, माताएं बहनें बेटियां महारानी पद्मिनी जैसी हमारी माता ये समझती रही कि अगर वो शत्रु की तरफ चली गई तो जो वो संतान उत्पन्न करेंगी वो संतान सनातन धर्म की, मानवता की शत्रु होगी। इसीलिए उन्होंने अपने आप को अग्नि को समर्पित करना, जल के मर जाना श्रेय कर समझा, अपने आप को उन आताताइयों को, उन चोरों को, उन लुटेरों को, उन औरतों के सौदागरों को अपना शरीर सौंपना उन्होंने श्रेय कर नहीं समझा और वो जलकर मरती रही। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी प्रथा, इसी से गीता से ही इसका आप समझ पाएंगे, नारी के सम्मान की क्या हमारे यहाँ हमारे यहाँ हिंदू जब ये समझ गए कि अब हम अपनी बेटियों की रक्षा के लायक नहीं रहे हैं, तो एक प्रथा शुरू हुई। बेटियां पैदा होती थी, वो बेटियों को पैदा होते ही मार देते थे, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानते थे कि अगर ये जवान हो जाएगी, अगर गलती से सुंदर हो गई, तो ये जो चोरों का, डकैतों का जो हुजूम है, ये जो कबीले हैं, अरब के कबीले के लोग, ये न केवल पूरे गांव पर आक्रमण करेंगे बल्कि सबको मार देंगे और इसको ले जाएंगे और इसका जीवन नरक बना देंगे, वैश्या जैसा जीवन बना देंगे, अपने हरम में डाल देंगे। जो मुसलमान राजाओं का हरम होता था वह वैश्याई वैश्याओं जैसी स्थिति होती थी औरत की। वहां राजा तो कभी एक आध बार कई साल में देख पाता था औरत को, क्योंकि पांच पांच हजार औरतें थीं, इससे भी ज्यादा औरतें थीं, तो औरत की बहुत दुर्गति होती थी। कई कई साल में औरत का नंबर नहीं आता था। उन्हें अपनी अब बड़ा मतलब घृणित जीवन था। मैं गीता के इस चर्चा में इन बातों पर चर्चा नहीं करना चाहता, लेकिन ये बातें आती रहेंगी। तो उस घृणित जीवन से बचने के लिए हमारी माताएं, हमारी बहनें, हमारी बेटियां अपने को अग्नि को समर्पित कर देती थी और पिताओं ने यह शुरू किया कि अपनी बेटी को मार दो। आज भी हिंदू जो बेटी के पैदा करने से डरता है, हिंदू के मन की वही भावना जो हजार साल के अत्याचार से हमारे यहां तक आ गई खून में। इसीलिए हिंदू आज भी गर्भपात केवल इसी कारण करवाता, बेटी ना पैदा हो, वरना बेटी तो किसी भी व्यक्ति के दिल का टुकड़ा होती है। लेकिन फिर भी हिंदू बेटियों से डरने लगे, क्योंकि हजार साल बेटियों के कारण बड़ी मुसीबत आई और अब इस लायक नहीं रहे थे कि अपनी बेटी का स्वाभिमान सम्मान बचा सकें। जबकि गीता यही सिखाती है। गीता से हटने का पाप हम लोगों ने ये झेला। तो बयालीसवां श्लोक है, संकरो नरकायव कुलग्नानाम कुलस्य च पतंती पितरो येषाम लुप्त पिंडोदक क्रिया। वर्ण संकर कुलघातियों को, और वर्ण संकर जो है वो कुलघातियों को और कुल को नरक में ले जाने के लिए होता है। जो कुल को खत्म करते हैं वो भी नरक में जाएंगे और कुल भी नरक में जाएगा। हम अगर पुरुषार्थ विहीन हो गए और हमारी स्त्रियां पतित होकर हमारे शत्रुओं के बच्चे पैदा करने लगेंगी, तो हम जिन हम जिनके कारण ये कुल समाप्त होगा, हम सारे लोग नरक में जाएंगे। इस पाप के जितने भी भागी होंगे वो सारे लोग नरक में जाएंगे। लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले, अर्थात श्राद्ध और तर्पण से वंचित इनके पितर लोग भी अधोगति को प्राप्त होंगे।
धार्मिक संस्कार बंद हो जाएंगे तो हमारे जितने पूर्वज हैं वो सब स्वर्ग से फेंक दिए जाएंगे। दोषे रते कुलग्नानाम वर्ण संकर कारकः उत्साधन्ते जाति धर्मः कुल धर्माश्च शाश्वतः। इन वर इन वर्ण संकर कारक दोषों से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाति धर्म नष्ट हो जाते हैं। और चवालीसवां श्लोक है, उत्सन्न कुल धर्माणाम मनुष्याणाम जनार्दन नरके नियतम वासो भवतीत्य अनुशुश्रुम। हे जनार्दन, हे योगेश्वर, जिनका कुल धर्म नष्ट हो जाता है, जिनका कुल नष्ट हो जाता है, कुल का धर्म नष्ट हो जाता है, ऐसे मनुष्यों का अनिश्चित काल तक नरक में वास होता है। ऐसा मैंने अपनी कुल परंपरा से सुना है। हमारे धर्म में सबसे बड़ा पाप कुल का विनाश बताया गया। अगर हमारी किसी गलती से हमारे कुल का विनाश हो गया तो हमारे जितने भी पूर्वज हैं वो सारे जो स्वर्ग में कितने अच्छे काम उन्होंने किए हैं, लेकिन जब कुल का नाश हो जाएगा तो उन्हें धकेल दिया जाएगा स्वर्ग से और सबको नरक में भेज दिया जाता है। क्योंकि हमारे धर्म में यह माना जाता है कि संपूर्ण कुल के जितने भी पुण्य थे वो समाप्त हुए हैं, तब ये व्यक्ति, ये कुल समाप्त हुआ है। तो हमारे भयंकर पापों के कारण कुल समाप्त होता है, और कुल समाप्त होने से बड़ा पाप हमारे धर्म में कुछ भी नहीं माना जाता। इसलिए कुल की रक्षा करनी चाहिए, कुछ भी करके अपने कुल को बचाना चाहिए। कुल को केवल हम धर्म को समर्पित कर सकते हैं। धर्म हमारे कुल से बड़ा है। अगर धर्म की रक्षा के लिए कुल समाप्त, गीता यही बताती है बस। गीता भगवान ने अर्जुन को यही तो बताया कि कुल समाप्त होने की चिंता मत कर, अगर कुल धर्म पर बलिदान हो गया तो कुल के सारे पूर्वजों का उद्धार हो जाएगा। इससे बड़ा कोई काम नहीं है कि अपने कुल को धर्म पर बलिदान कर दो। और धर्म की बात अगर नहीं है तो फिर कुल की रक्षा करो। अहोबत महत पापम कर्तुम व्यवसायिता वयम यद राज्य सुख लोभेन हंतुम स्वजन मुद्यता। हा, कितने दुख की बात है, हा कितने शोक की बात है। हम लोग बुद्धिमान होकर भी महान पाप करने को तैयार हो गए हैं, और जो राज्य और सुख के लिए अपने ही स्वजनों का, अपने ही रक्त संबंधियों का रक्त बहाने उनको मारने के लिए तैयार हो गए हैं। छियालीसवां श्लोक है, यदि माम प्रतिकारम शस्त्रम शस्त्रपाणय धार्तराष्ट्रा रणे हन्युस्तन्मे क्षेमतरम भवेत। यदि मुझ शस्त्र रहित और सामना न करने वाले मुझे मुझे जो शस्त्र से अब रहित हो गया है और मैं इनका सामना भी करने वाला नहीं हूं, यदि ऐसे अर्जुन को मुझे शस्त्र हाथ में लिए हुए ये जो धृतराष्ट्र के पुत्र हैं ये मुझे रण में मार भी डालें, आज मेरा भी कत्ल कर दें, तो वह मरना भी मेरे लिए कल्याणकारी होगा। अपने भाइयों से नहीं लड़ना चाहता, इनके हाथों से मरना ये मेरे लिए कल्याणकारी होगा। सैतालीसवां श्लोक है, एव मुक्त्वार्जुन है सांख्ये रथोपस्थ उपाविशत विसृज्य शशरम चापम शोक संविघ्न मानस है। संजय ने धृतराष्ट्र को बताया, रणभूमि में शोक से उद्गिन मन वाले अर्जुन ने ये कहा और ये कहकर बाण सहित धनुष त्याग दिया और अपने रथ पर बैठ गया। अर्जुन ने अपने हथियार छोड़ दिए, रथ पर बैठ गया, युद्ध नहीं करूंगा। ये पहला अध्याय आज जो है हमने इसका पाठ किया। मेरा सुशील भाई जो संस्कृत का उच्चारण है वो बहुत सही नहीं है, क्योंकि संस्कृत को मैंने बहुत अच्छी तरह से पढ़ा नहीं है। मैं तो इंजीनियरिंग का छात्र था, इंजीनियरिंग पढ़ता था। मैंने तो संन्यास लेने के बाद ही धर्म ग्रंथों का अध्ययन किया, तो बहुत सारी जगह मेरे बोलने में जो मेरा उच्चारण है वो उतना उचित नहीं है। लेकिन गीता में मेरी श्रद्धा, गीता में मेरा विश्वास और गीता की जो मेरी समझ है, मैं समझता हूं इस दृष्टि से अगर सनातनी मेरी इन छोटी मोटी गलतियों को क्षमा कर देंगे तो मुझ पर बड़ा उपकार होगा। और हम योगेश्वर के नजरिए से, वेदों के नजरिए से गीता को समझ पाएंगे। तो आज मैं समझता हूं कि यही हम इसका समापन करते हैं। आपके मन में यदि इस पहले अध्याय को लेकर कोई प्रश्न हो तो हम लोग इस पर बातचीत कर सकते हैं।
मैं एक प्रश्न है गुरुजी, पहले तो ये है कि किस तरह के लोग थे कि साक्षात भगवान है और जब वो उनके सारथी बनते हैं तो केवल आदेश का पालन कर रहे हैं, ये नहीं पूछ रहे हैं उनसे कि क्यों बोल रहे हो, बीच में क्यों ले जा रहे हो, जरूरत क्या है इसकी, युद्ध शुरू होने वाला है। अर्जुन ने कहा ले चलो, वो रथ हाँक के लेके पहुंच गए बीच में। तो ये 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 किस तरह का ये इस मतलब ऐसे नहीं होता कि इसको अगर कॉर्पोरेट में कोई यूज करना चाहे तो भी कर सकता है कि बॉस ने बोला है कर लेते हैं, उसके बाद हम देखेंगे कि वहां जाके वहां जाके फिर वो भगवान बन जाते हैं। थोड़ी देर बाद जब वो अर्जुन कहता है मैं नहीं करूंगा, तब वो भगवान बनते हैं दोबारा, और अर्जुन के पूछने के बाद भगवान बनते हैं। जब वो अर्जुन उनको बार बार पोक करता है कि बताओ बताओ बताओ, तब वो भगवान बनते हैं। पहले बन सकते थे लेकिन नहीं बने वो। इसका मतलब एक तो ये है कि कॉर्पोरेट में यूज कर सकते हैं, दूसरा ये है गुरुजी की हमारे जो भगवान है वो भी अपनी मति को थोपते नहीं किसी के ऊपर, कि ये दस कमांडमेंट है फॉलो करो आज से, तुम्हारा ये करना ही काम है।
थोपते नहीं किसी पर, नहीं, बिल्कुल
या फिर आज जो कहते हैं ना उसे अटेंडेंस लेने वाले भगवान नहीं है कि हर संडे को सुबह दिखोगे, हर शुक्रवार को दिखोगे, वो नहीं होता। वो भगवान कह रहे हैं तुम पूछो क्या पूछना चाहते हो, जो पूछो सबका जवाब देंगे हम।
नहीं है,
इस पे अगर कुछ बताएं।
सबका जवाब देंगे। देखिए, सबसे बड़ी बात है इसे जीवन में, केवल कॉरपोरेट में नहीं, पूरे जीवन में, आप इसे संपूर्ण जीवन में, हम जब काम करने, हम थोड़े बड़े हो जाते हैं तो हमारे पिता हमारे मित्र बन जाते हैं। ये एक अच्छी परंपरा है सनातन की भी और और लोगों में भी है, ये अच्छी परंपरा है, पिता मित्र बन जाते हैं। आज वही पिता और पुत्र का, गुरु शिष्य का, हमारे यहाँ गुरु शिष्य और पिता पुत्र का एक जैसा रिश्ता माना जाता है। गुरु शिष्य हैं अर्जुन और योगेश्वर, और योगेश्वर ने इस नियति को चुना है, अपने शिष्य के सारथी बने हैं। हमारे यहाँ योग्यता को सम्मान दिया जाता है। भगवान तो भगवान है, लेकिन मानवों में अर्जुन सर्वश्रेष्ठ हैं, वो mahabharat के युद्ध के नायक हैं, तो भगवान उनकी कमान में युद्ध लड़ रहे हैं। वो भगवान हैं, इच्छा मात्र से सबको मार सकते हैं, लेकिन वो उनकी कमान में युद्ध लड़ रहे हैं। और जब कमान में युद्ध लड़ रहे हैं तो उनका कार्य है कि वो कमांडर की इच्छा के अनुसार युद्ध को लड़ा। और कहीं कहीं वो इसका प्रतिरोध भी करते हैं। कई जगह जैसे हम चर्चा करते रहेंगे, उसका उन्होंने प्रतिरोध भी किया है। जब अर्जुन भयभीत हुआ या जब अर्जुन मोह से ग्रस्त हुआ तो भगवान ने अर्जुन को उसका कर्तव्य भी याद दिलाया है। जैसे आपके पिता ने एक उम्र के बाद अपना सारा कारोबार आपको दे दिया और वो ऑफिस में आपके साथ काम करने लगे। अब आप उस काम के जो है जनरल हैं, आप कमांडर हैं, लेकिन कई बार जब आप गलत निर्णय लेते हैं तो वो आपको बताते हैं। बड़ों का यही कर्तव्य है कि जब छोटों के हाथ में कमान हो तो वो छोटों को फॉलो करें, लेकिन जहां गलत हो वहां टोकने का साहस दिखाएं। अगर बड़े इस कर्तव्य का पालन नहीं करेंगे तो छोटे अपनी गलती को समझ नहीं पाएंगे और फिर उनका विनाश होगा। गीता गीता जैसे चलती रहेगी। अभी तो आज हमने पहला अध्याय पढ़ा है, आप इसे बहुत अच्छी तरह से समझते रहेंगे। और ये एक ऐसी चीज है जिसे हिंदुओं को बहुत आरंभ से समझने की जरूरत है। पितामह भीष्म के जीवन में देखिए, पितामह भीष्म ने खुद ये कहा कि मैं राजा नहीं बनूंगा, और जो राजा बने हमेशा उनकी आज्ञा का, ऐसी आज्ञाओं का जिन्होंने उनके कुल को विनाश की तरफ ले गई, लेकिन वो उनकी आज्ञाओं को मानते रहे। ये सनातन धर्म की बहुत बड़ी विशेषताओं में से एक विशेषता है। इस पर हम लोग चिंतन करते रहेंगे, परिणाम पर भी चिंतन करेंगे कि जब लोग कई बार अति सर्वत्र वर्ज्यते, अति हर जगह वर्जित होती है, योगेश्वर अति नहीं करते, अति का विरोध करते हैं। पितामह भीष्म ने अति कर दी तो फिर विनाश हुआ।
हाँ, पर गुरु जी आप जब बोल रहे थे ना ये बातें, तो मुझे पहली बार ऐसा लग रहा था, हमारे हमारे परदादा थे, जमींदार थे, ठाकुर संग्राम सिंह, तो उनका परिवार है, अगर आप जोड़ेंगे तो लगभग 200 लोग हैं उस परिवार में। तो मेरे मन में पहली बार आपकी बात करते करते मेरे मन में चल रहा है कि गांव में एक यज्ञ करवाना चाहिए और सबको बुलाना चाहिए उसमें, और जो हमारे परदादा हैं उनको याद करना चाहिए कि उसी जो उन्होंने हवेली बनवाई है उसी में अधिक से अधिक लोग पैदा हुए हैं और बड़े हुए हैं।
पूरा ना चाहिए। तो आप एक काम करो, यज्ञ में हमें बुलाओ, हम लोग चलेंगे आपके यहाँ यज्ञ करने।
जी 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 बिल्कुल,
हम माँ का यज्ञ करते हैं, आप जब कह दो हम लोग चलेंगे यज्ञ करने, आप बता देना।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ठीक है गुरु। तो आपने सुना, ये हमारा भगवत गीता का चैप्टर 1 है। ऐसे ही हम 18 अध्याय पूरे करेंगे और आपके पास ले आएंगे। ये जो जानकारी है, I am sure कि आपने अलग-अलग जगह पे भगवत गीता के बारे में सुना होगा, लेकिन इतनी प्रैक्टिकल नॉलेज जो गुरुजी ने दी है। गुरुजी हमेशा ये कहते हैं कि भगवत गीता किताब घर में रखने के लिए नहीं है, वो जीवन में लाने की किताब है। प्रैक्टिकल नॉलेज क्या है उसका। अगले एपिसोड में जल्दी ही मिलेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।